हलो दोस्तो वेलकम बैक टूबर यूट्यूब चैनल तो दोस्तो आज को हमें एक और नई वीडियो आपके साथ इस वीडियो में बात करने वाला हूँ एक और न्यू रिक्रिमेंट के बारे में जो की प्लेनिट स्पार्क के द्वारा निकाली गई है और यह किस रॉल के तो eligibility criteria क्या eligibility criteria है देखो इसमें क्या है आप creation हो ठीक है तो आप इस form को बह सकते हो ठीक है इस VACCY को और यदि आपकी graduation 2022 में complete होने वाली है तब भी आप इसे बर सकते हो ठीक है सबसे बड़ी बात क्या है इसमें जो vacancy है वो 500 प्लस है ये सबसे बड़ी बात है 500 प्लस vacancy है ठीक है तो इसलिए ये form आपको बरना चाहिए और इसकी जो salary package एक साल का वो बहुत तगड़ा है 6 लाग प्लस है ठीक है 6 लाग पर येर से जादा है तो ये काफी ठीक ठाक है इसलिए आप try कर सकते हो 500 प्लस vacancy है business development के लिए क्या काम होगा इसमें आपको कुछ lead provide कराई जाएंगे company के तरफ से और फिर आपको उन्हें convince करना होगा जो भी इनकी website पे अच्छा इसमें ये website करती क्या ये planet spark company क्या करती है कि जो online courses हो गए वो provide कराती है public speaking course और कई तरह के ठीक है तो वो जब visit करते होंगे इनकी website पे तो ठीक है वहाँ से आपको lead provide कराएंगे या other कहीं से फिर आपको lead provide कराएंगे उन्हें calling करके आपको ने convince करना होता है ठीक है तो ये manly काम हो गया आपका और इसमें एक मेरा दोस्त भी लगा हुआ है तो पूरा अगर जाना चाहते हो full process क्या है कैसे क्या होता है तो उसका interview ले लूँगा तो बता देना ठीक है अगर चाहते हो तो comment section और comment करके बताना अब देखते हैं क्या होगा इसमें आपको grade learning पर आना है और career boost पर जाके वहां से direct apply कर देना है ठीक है और वहां पर आपको वह तो बनाई होगा account ठीक है ना बना हो तो comment section और comment करके बताना किस तरह से बनता है वह में बता दूँगा ठीक है तो qualification BE, BTEC, MBA, any graduate, PG, batch, year of graduation 2019, 21 और 22 ठीक है तो इस तरह से आपको आप इसको भर सकते हो ठीक है अगर 22 में भी हो तब भर सकते हो परसंटे क्राइटेरिया 50 परसंटेरिया ज्यादा नगी है ठीक है फुल टाइम है इस टाइबन मिलेगी 14 दिनों के लिए 10 अज़ार इसमें आपकी training कराई जाई पूरा कैसे क्या होता ठीक है उसके बाद 6.5 LPA 6.5 पर यर का है ठीक है तो इस तरह से है और 4 LPA fix है बागी का variable है ठीक है अब selection process की बात करें तो देखो पहले होगा आपका टेस्ट ठीक है नॉर्मली टेस्ट होगा और उसके बाद होगा जीडी उसके बाद role play और उसके बाद final round ठीक है तो इसमें क्या हो GD तो group discussion होगा ठीक है कोई topic देदेंगे उसमें 8-10 लोग बैठेंगे और GD लेंगे select करेंगे वह उसके साब से अपने साब से ठीक है role play में क्या होगा जैसे मुझे मालूम मैं कोई customer हूँ ठीक है मुझे convince करना है तो इस तरह से वह कहेंगे कि भाई तुम एक यह हो ठीक है म मैं customer हूँ और मुझे convince कीजिए तो इस तरह से वह देखेंगे तुमारा क्या role रहता है उसमें ठीक है और communication भी देखेंगे एक final round होगा है जो कि एचा round होगा normally ठीक है तो मिलते हैं औरी वीडियो में thank you for watching वीडियो